जानिए LIC policy पर Loan लेने का सही तरीका। हेलो दोस्तों, मेरा नाम Satyam Saini है और आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप किस तरह से अपनी LIC की पॉलिसी पर Loan ले सकते हो और किन किन documents की आपको ज़रूरत होगी, साथ ही और कौन कौन से फॉर्म आपको भरने होंगे। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें किन किन documents की ज़रूरत है। सबसे पहले आपके पास आपकी LIC का ओरिजिनल बॉन्ड होना चाहिए, जो कि आपको पॉलिसी कराते समय आपको आपके एजेंट ने दिया होगा, जो कि कुछ इस तरह का होता है। दूसरा documents, आपके पास अपना आधार कार्ड होना चाहिए जिसकी फोटोकॉपी लगानी है। तीसरा documents, आपके पास आपका पैन कार्ड होना चाहिए, इसकी भी आपको फोटोकॉपी लगानी है। चौथा documents, आप अपने बैंक अकाउंट का कैंसिल चेक लगा सकते हैं यदि उस चेक पर पॉलिसी होल्डर का नाम प्रिंटेड है, और अगर आपके पास वो चेक नहीं है जिस पर आपका नाम प्रिंटेड हो, तो इसके अलावा आप अपने बैंक अकाउंट की पासबुक की फोटोकॉपी लगा सकते हैं, लेकिन आपकी पासबुक में भी सेम नाम होने चाहिए जो कि आपकी LIC की पॉलिसी में है। पांचवा डॉक्यूमेंट, आपके पास लास्ट जमा की गई रसीद होनी चाहिए। यदि आपने अपनी पॉलिसी चेक से जमा की है तो आपको चेक क्लियरेंस देना होगा। इन सब documents के अलावा आपको एक फॉर्म भरना होगा जिसका नंबर है 5204। इस फॉर्म को आप किसी भी LIC के ऑफिस से ले सकते हैं और ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा, जो कि इस तरह का होता है। इसके साथ आपको नेफ्ट का फॉर्म भी भरना होगा जो कि इस तरह का होता है। इन सभी फॉर्म्स और documents की कॉपी पर आपके सिग्नेचर भी होंगे। मैं आशा करता हूं कि अब आपको पता चल गया होगा LIC policy पर Loan लेने का सही तरीका। अगर आपको अभी भी कोई डाउट हो या कुछ भी पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम जल्द से जल्द आपके कमेंट का जवाब देंगे।